इस वीडियो में हम करेंगे revocation of offer and acceptance. Revocation का मतलब होता है खंडन करना, उसको वापस लेना, कि Offer और acceptance को कब तक जो है वापस लिया जा सकता है। तो इसके बारे में डिफाइन किया गया अंडर सेक्शन फाइव। तो प्रस्ताव और स्वीकृति का खंडन कब किया जा सकता है? तो an offer can be revoked at any time before the communication of its acceptance is complete as against the offerer. कि जो आप क्या Offer है उस Offer को कभी भी वापस ले सकते हैं, पर किससे पहले कि क्या शर्त है कि communication of its acceptance is complete as against the offerer, कि ऑफरर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है उसकी acceptance कंप्लीट होने से पहले पहले कभी भी Offer को वापस लिया जा सकते हैं। And acceptance may be revoked at any time before the communication of acceptance is complete as against the acceptor. तो एक्सेप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से acceptance का कम्युनिकेशन कंप्लीट होने से पहले पहले acceptance को जो है वो वापस लिया जा सकता है। इसके बारे में जो है वो अंडर सेक्शन फाइव डिफाइन किया गया। तो हम कह रहे हैं कि revocation of offer, revocation of offer की Offer को कब रिवोकेट किया जा सकता है, किस टाइम से पहले पहले Offer को जो है वो रिवोकेट किया जा सकता है। तो offer can be revoked at any time before the communication of its acceptance is complete as against the offerer. Offerer कौन है? जिसने प्रपोजल दिया था। तो प्रपोजल देने वाला ऑफरर, ऑफरर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो acceptance का कम्युनिकेशन कब कंप्लीट हो जाता है? जब वो ऑफरी के पास से जो है वो ट्रांसमिशन में चला जाता है और ऑफरी का कंट्रोल नहीं रहता है कि वो उस ट्रांसमिशन को अब रोक सके। तो यानी कि जैसे ही ऑफरी ने वो लेटर ऑफ acceptance लिखा और लिखने के बाद जो है उसको पोस्ट कर दिया, पोस्ट बॉक्स में डाल दिया, तो जो है उसका acceptance ऑफरर के पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट हो जाता है। तो यानी कि उसके पॉइंट ऑफ व्यू से थर्ड स्टेज पे कंप्लीट हो रहा है। तो इस डायग्राम के अकॉर्डिंगली अगर हम कहें तो किसी भी टाइम पे उस Offer को वापस लिया जा सकता है बिफोर स्टेज नंबर थ्री, इस स्टेज से पहले पहले कि जैसे ही चाहे उसने वो लिख के रख लिया था बट अगर उसने उसको बाय उसको जो है पोस्ट में नहीं डाला है तो उससे पहले पहले कभी भी इस Offer को वापस ले सकता है। बट जैसे ही अगर उसने लेटर ऑफ acceptance को बाय पोस्ट जो है या भेजना है तो अगर उसको पोस्ट बॉक्स में डाल दिया तो इसके लिए acceptance कंप्लीट होगी, और जब वो Offer जो है वो एक्सेप्ट हो गया तो उसको एक्सेप्ट होने के बाद जो है आप वापस नहीं ले सकते, क्योंकि offer when accepted becomes promise. तो जब वो प्रॉमिस बन गया तब वो Offer की वापसी नहीं हो सकती। जब तक वो प्रॉमिस नहीं बना था तब तक जो है आप उसको वापस ले सकते थे। तो दूसरा पॉइंट था इसमें revocation of acceptance. An acceptance may be revoked at any time before, any time before कि किससे पहले, the communication of acceptance is complete as against the acceptor की एक्सेप्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक्सेप्टर कौन है? ऑफरी है। तो ऑफरी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो acceptance कंप्लीट होने से पहले पहले जो है वो कभी भी acceptance को वापस लिया जा सकता है। तो ऑफरी के पॉइंट ऑफ व्यू से acceptance तब कंप्लीट हो जाती है जब वो ऑफरर के नॉलेज में आ जाती है। जब ऑफरर को पता चल गया कि मेरा Offer एक्सेप्ट हो गया तो उसको तब पता चलेगा जब वो लेटर ऑफ acceptance जो है उसको रिसीव हो जाएगा। तो इस लेटर ऑफ acceptance के रिसीव होने से पहले पहले जो है वो ऑफरी कभी भी अपनी acceptance लेटर को वापस, अपनी acceptance को वापस ले सकता है कि मुझे ये Offer एक्सेप्ट नहीं करना है। अगर इसने जो है वो acceptance लेटर रिसीव कर लिया तो वो जो Offer जो है उसका acceptance कंप्लीट हो गई है इसके पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसके बाद जो है वो acceptance को वापस नहीं लिया जा सकेगा। तो that means कि Revocation of acceptance आएगा यहाँ पे, revocation of acceptance, revocation of acceptance लिखेंगे आप, revocation of acceptance at any time before stage number four की जो स्टेज नंबर फोर है उससे पहले कभी भी जो है वो acceptance को रिवोकेट किया जा सकता है। तो अब आपको जो है पिछली वीडियो में मैंने communication of offer and acceptance के बारे में बताया था और इस वीडियो में जो है आपको revocation of offer and acceptance के बारे में बता दिया। तो ये तो हमने एग्जाम्पल लिया था जैसे कि आपका Offer और acceptance जो है हमने बाय पोस्ट किया है, बट इन केस की अगर जो है वो टेलीफोनिकली जो है वो Offer दिया जाता है और acceptance दी जाती है, तो उस केस में क्या है कि जैसे ही साथ साथ ही जो है उसमें Offer acceptance हो रही है, तो जैसे ही साथ साथ Offer दिया गया उसको डिलीवर हो गया है और दूसरी साइड टेलीफोन के, तो that means कि Offer का कम्युनिकेशन कंप्लीट हो गया। और जैसे ही अगर उसने जो है अपनी जो है हामी भर दी उस Offer के लिए एक्सेप्टर ने, तो कम्युनिकेशन ऑफ acceptance भी कंप्लीट माना जाएगा। बट uh, कई बार जो है uh, कुछ प्रॉब्लम आ गई, फॉर एग्जांपल जैसे कि मान लो Offer वाले ने तो Offer दे दिया, बट एक्सेप्टर ने जैसे उसको एक्सेप्ट करना था वो अपनी तरफ से तो वहाँ से बोल रहा था कि एक्सेप्ट करना है, बट इन बिटवीन की जैसे ही वो उसकी बात ऑफरर तक पहुँचती उससे पहले ही लाइन डिस्कनेक्ट होगी या जो है वो फ़ोन वन वे हो गया और वो acceptance जो है ऑफरर तक नहीं पहुँच पाई, तो वो acceptance का कम्युनिकेशन कंप्लीट नहीं माना जाएगा। तो इस तरह से जो है ये तो एग्जांपल इसलिए लिया था ताकि इसमें जो है वो टाइम के हिसाब से हमें समझ में आ जाए कि कब जो है वो Offer और acceptance जो है वो ऑफरर और ऑफरी के पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट होती है और कब उसको जो है वो रिवोकेट किया जा सकता है। तो Offer को तब तक वापस लिया जा सकता है जब तक जो है उसकी acceptance ऑफरर के पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट नहीं हो जाती। तो ऑफरर के पॉइंट ऑफ व्यू से acceptance कंप्लीट होती है एट द स्टेज नंबर थ्री, यानी कि जब वो ऑफरी के कंट्रोल से बाहर हो जाता है, जब लेटर ऑफ acceptance पोस्ट कर जाता है, तो उससे पहले पहले कभी भी Offer को वापस लिया जा सकता है। इसी तरह से acceptance के लिए है, और acceptance को जो है आप वापस ले सकते हैं, जो एक्सेप्टर है ऑफरी है उसने ही वापस लेनी है, तो वो कब तक वापस ले सकता है, जब तक कि वो acceptance इसके पॉइंट ऑफ व्यू से कंप्लीट नहीं होती। तो ऑफरी के पॉइंट ऑफ व्यू से तब कंप्लीट होती है जब वो ऑफरर के नॉलेज में आ जाती है। तो ऑफरर के नॉलेज में तब आएगी जब उसको acceptance के बारे में नॉलेज होगी, यानी कि मिलेगा वो लेटर ऑफ acceptance. तो इस लेटर ऑफ acceptance के मिलने से पहले पहले कभी भी जो है ऑफरी अपनी उस acceptance को वापस ले सकता है। तो I think कि आपको क्लियर हो गया होगा अब revocation of offer and acceptance. Okay, thank you.